सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 4 अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी अगस्त 2024 में तरंग शक्ति अभ्यास 2024 का आयोजन कहां पर होगा? तो आंसर होगा तमिलनाडु में। तो एक्सरसाइज का नाम तरंग शक्ति है। ये एक एयर फोर्स एक्सरसाइज है, यानी कि वायु सैन्य अभ्यास है, और ये एक बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है, यानी कि बहुत सारे देश इसमें हिस्सा लेंगे। भारत इसका आयोजन कर रहा है और ऐसा कहा जा रहा है कि भारत में अब तक का ये सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय वायु अभ्यास होगा। इसमें 10 देश हिस्सा लेंगे और कहां पर होगा? देखो ये दो चरणों में होगा। वैसे तो देखो ये वाला प्रश्न मैं आपको ऑलरेडी पहले भी बता चुका हूं, लेकिन तब हमने ये नहीं देखा था कि ये कहां पे होगा। मैंने आपको कहा था जब ये बता दिया जाएगा कि इसका आयोजन कहां पे किया जाएगा तो ये प्रश्न मैं आपको कराऊंगा। तो ये दो चरणों में होगा। तो इसका जो पहला चरण है ये तमिलनाडु के सुल्लूर में होगा 6 से लेके 14 अगस्त तक, और जो दूसरा चरण, दूसरा स्टेज होगा वो राजस्थान के जोधपुर में होगा 29 अगस्त से लेके 14 सितंबर 2024 तक। तो इतना सा आपको ध्यान रखना है कि कौन सा एक्सरसाइज है और कौन इसका आयोजन कर रहा है। भारत आयोजन कर रहा है, बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, और कहां पर होगा तो ये दो चरणों में होगा, तमिलनाडु और राजस्थान में। ये मैंने आपको बता दिया, यही आपको ध्यान रखना है। वैसे हमारे एयर चीफ मार्शल कौन है? विवेक राम चौधरी हैं। लेकिन साथ में आपके लिए ये ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि हमारे नेवल चीफ कौन है और आर्मी चीफ कौन है, क्योंकि ये दोनों अभी नए बन गए हैं। तो नेवल चीफ दिनेश कुमार त्रिपाठी हैं और चीफ मार्शल उपेंद्र द्विवेदी बने हैं। तो ये नाम जरूर से याद रखना। वैसे मिलिट्री एक्सरसाइज वाला प्रश्न है, तो चलो एक बार फिर मैं आपको 2024 के जितने भी इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज हमने पढ़े वो सारे मैं आपको रिवाइज कराता हूं, ध्यान से सुनना। तो इस साल का जो पहला एक्सरसाइज हमने देखा था वो डेजर्ट साइक्लोन एक्सरसाइज था, भारत और यूएई के बीच में हुआ था, वो राजस्थान में। एक सहयोग काजन एक्सरसाइज याद रखना भारत और जापान के बीच में हुआ चेन्नई में। अयुथया एक्सरसाइज पहली बार हुआ, पहला संस्करण था भारत और थाईलैंड के बीच में। साइक्लोन एक्सरसाइज दूसरा संस्करण था भारत और इजिप्ट के बीच में हुआ, ये इजिप्ट में। खंजर एक्सरसाइज भारत और किर्गिस्तान के बीच में हुआ, ये हिमाचल प्रदेश के बकलो में। स्टीड फास्ट डिफेंडर एक्सरसाइज का आयोजन नाटो ने किया। Desert knight exercise Bharat France UAE के बीच में हुआ अरब सागर के ऊपर। सदा तंसीक एक्सरसाइज भारत और सऊदी अरब के बीच में हुआ राजस्थान में। वायु शक्ति एक्सरसाइज इंडियन एयरफोर्स ने इसका आयोजन किया पोखरण राजस्थान में। Milan exercise Indian naval force ने आयोजन किया था, लगभग 50 देशों ने हिस्सा लिया था, विशाखापत्तनम में ये हुआ। उसके अलावा दोस्ती एक्सरसाइज भारत मालदीव और श्रीलंका के बीच में हुआ, ये मालदीव में। समुद्र लक्ष्मण एक्सरसाइज भारत और मलेशिया के बीच में हुआ विशाखापत्तनम में, बीच में हुआ विशाखापत्तनम में। सी डिफेंडर एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ, ये अंडमान निकोबार की कैपिटल पोर्ट ब्लेयर में। कटलेस एक्सप्रेस एक्सरसाइज ये हुआ था सेशल्स के पोर्ट विक्टोरिया में, लगभग 16 देशों ने हिस्सा लिया था, जिसमें भारत भी एक देश था। भारत की तरफ से आईएनएस तीर ने हिस्सा लिया था। लिमित ये एक्सरसाइज भारत और सेशल्स के बीच में हुआ, ये सेशल्स में। टाइगर ट्रम्प एक्सरसाइज भारत और यूएस के बीच में हुआ भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। गगन शक्ति एक्सरसाइज इसका आयोजन किया था इंडियन एयरफोर्स ने, भारत के अलग अलग स्थानों पे हुआ था, ये दस दिनों तक चला था। धर्मा गार्जियन एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच में हुआ ये राजस्थान में। डस्टलिक एक्सरसाइज भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ था ये उज्बेकिस्तान में। और सागर कवच कवच एक्सरसाइज, इसमें क्या था कि हमारे जितने भी समुद्री सुरक्षा एजेंसियां हैं उन्होंने इसमें हिस्सा लिया था। सागर कवच एक्सरसाइज है ये। और एक विक्टस हेज के बारे में हमने पढ़ा था, अंतरिक्ष में करने की घोषणा की थी अमेरिका के स्पेस फोर्स ने, नाम है उसका विक्टस हेज। पूर्वी लहर अभ्यास भारतीय नौसेना ने इसका आयोजन किया था भारत के पूर्वी समुद्री तट पर। गगन स्ट्राइक सेकंड भारतीय सेना और वायुसेना के बीच में यह अभ्यास हुआ था पंजाब में। शक्ति अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच में हुआ था ये मेघालय के उमरोई में। तरकश अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच में हुआ ये कोलकाता में। रेड फ्लैग एक्सरसाइज ये बहुराष्ट्रीय अभ्यास था, बहुत सारे देशों ने हिस्सा लिया जिसमें भारत ने भी हिस्सा लिया था और भारत के राफेल ने इसमें हिस्सा लिया था। कहाँ पे हुआ था ये? अलास्का अमेरिका में, अमेरिका ने ही होस्ट किया था। रिम्पैक एक्सरसाइज हमने पढ़ा था, ये भी बहुराष्ट्रीय अभ्यास है, भारत ने हिस्सा लिया था। भारत की तरफ से आईएनएस शिवालिक गया था यहाँ पे, ये अमेरिका के हवाई में हुआ था। जिमेक्स एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच में हुआ था, ये जापान में। तरंग शक्ति, तरंग शक्ति देखो आ गया ना, इंडियन एयरफोर्स इसका आयोजन कर रहा है। और अब याद रख लेना ये कहाँ कहाँ पे, तमिलनाडु और राजस्थान में। हॉपेक्स स्थान में हॉपेक्स अभ्यास भारत और मिस्र के बीच में हुआ, मिस्र यानी कि इजिप्ट, कहाँ पे, इजिप्ट में ही। और एक और हमने पढ़ा था मैत्री अभ्यास भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ, ये कहाँ पे, थाईलैंड में। तो ये 2024 के कुछ इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हैं और लगभग अभी तक जितने भी एक्सरसाइज पढ़े हैं वो सब मैंने आपको कवर करा दिए, तो इनको ध्यान में रखना। जब भी एक्सरसाइज वाला प्रश्न आता है ना, इसी तरह से सारे इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज मैं आपको रिवाइज कराता हूँ। तो अगर आप रेगुलर बने रहेंगे, कंटिन्यू बने रहेंगे, तो सारी चीजें आपको याद रहेंगी। मतलब आगे का Current Affairs भी मैं आपको बताता चलता हूँ, साथ में पीछे उससे जुड़े हुए जितने भी Current Affairs के प्रश्न हैं वो भी आपको रिवाइज कराता हुआ चलता हूँ, ताकि पीछे वाला पार्ट आप भूलो ना, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है, क्योंकि बड़ा मेहनत करके, बड़ा समय दे करके हमने और आपने उसको तैयार किया, उसे याद किया है। तो अब ये मेरी ड्यूटी बनती है कि मैं आपको उसे भूलने ना दूं। जितना मेरे से हो सकता है मैं इस Daily Current Affairs वाली क्लास में आपको रिवाइज करवा देता हूँ, लेकिन फिर भी आपको बताएं इस क्लास का एक लिमिटेड आपको रिवाइज नहीं करवा सकता हूँ, लेकिन इसके लिए एक अलग से हमने सॉल्यूशन निकाला हुआ है, एक अलग से रिवीजन वाली क्लास में लेकर के आता हूँ, जिसमें अभी तक के जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं जनवरी से लेकर अभी तक वो सारे मैं वहां पे कवर करवाता हूँ। तो वो क्लास आप जरूर देखें, जो स्टूडेंट नहीं देखते हैं, जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं उनको बता रहा हूँ, तो एक बार आप उस क्लास को देखें, आपको पता चल जाएगा कि हम उस क्लास में क्या करते हैं और वो क्लास किस तरह से बेनिफिशियल होगी आपके लिए। टू द पॉइंट वहां पे हम चीजों को डिस्क्राइब करते हैं, क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसका आंसर देखते हैं, अगर कोई काम की बात होती है तो वो मैं बताता हूँ, फिर हम आगे बढ़ जाते हैं। यही उसका प्रोसीजर रहता है, यही उसका तरीका रहता है। एक बार आप वीडियो देखोगे तो फिर मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है, आप वीडियो के दो चार क्वेश्चन स्टार्टिंग के देख लेना, आपको पता चल जाएगा वो क्लास कितनी बेनिफिशियल है आपके लिए। आप खुद कहोगे कि यार इस क्लास के बारे में पहले पता चल जाता तो मजा आ जाता। लास्ट महीने तो पिछले महीने तो टाइम की कमी के कारण मैंने उस क्लास को डिसकंटिन्यू कर दिया था, लेकिन अभी कल से हमने फिर से शुरू किया है। तो जो अभी नए स्टूडेंट्स जुड़े हैं उनको कहना चाहूंगा अभी से आप जुड़ जाओ, नहीं तो फिर बाद में आप अफसोस करोगे कि काश पहले जुड़ जाते। वीडियो सेक्शन में वीडियो मिल जाएगा, थंबनेल इस तरह का है। अभी हम अगला प्रश्न देखेंगे। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में भारतीय अंगदान दिवस, इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे, ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 3 अगस्त को। तो हर साल 3 अगस्त को पूरे देश में भारतीय अंगदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2024 में ये इसका 14वां संस्करण है, यानी कि पहली बार 2010 में मनाया गया होगा। और उद्देश्य क्या है मनाने का? लोगों के बीच अंगदान, ऑर्गन डोनेशन के बारे में जागरूकता बढ़ाना। लेकिन मैं आपको बता दूं, शुरुआत में इसे 27 नवंबर को मनाया जाता था, फिर 2023 से हमने इसको 3 अगस्त को मनाना शुरू किया। अब 3 अगस्त को क्यों? क्योंकि 3 अगस्त 1994, उन्नीस सौ चौरानवे को भारत में पहला मृतदाता हृदय प्रत्यारोपण सफलतापूर्वक किया गया था। मतलब किसी ने अपना हृदय, हार्ट डोनेट किया और उसे फिर ट्रांसफर कर दिया किसी और में, ऑर्गन डोनेट किया गया। तो इसीलिए 3 अगस्त को अब ये हम मनाते हैं। और याद रखना, जुलाई के महीने को अंगदान का महीना घोषित किया गया है, ये भी आप ध्यान में रखें। और जुलाई को ही क्यों? क्योंकि जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे, नाइनटीन नाइंटी फोर को भारत में मानव अंग प्रत्यारोपण अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे लागू किया गया था। तो इतना आप याद रखें केवल कि भारतीय अंगदान दिवस, इंडियन ऑर्गन डोनेशन डे कब मनाते हैं हम? 3 अगस्त को मनाते हैं, ये ध्यान रखना है। वैसे विश्व अंगदान दिवस भी होता है, वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे, वो 13 अगस्त को होता है, याद रखना। वैसे हमारे हेल्थ मिनिस्टर कौन है? जेपी नड्डा है, तो ध्यान रखना ये। हम अगला प्रश्न देखते हैं। और हाँ, सेशन अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में एक बार शेयर जरूर कर दिया करो यार, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहती है, करोगे तो मुझे अच्छा लगेगा। वीडियो बनाने में जो मेहनत लगती है वो शायद आप लोग समझ नहीं पाओगे, पर अगर हो सके तो वीडियो को शेयर और लाइक जरूर कर दिया करें अगर आपको अच्छा लगता है तो। चलो फिर हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना शुरू की है? तो आंसर होगा झारखंड। तो अभी झारखंड के जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, तो उन्होंने राज्य में पात्र महिलाओं को वित्तीय सहायता देने के लिए मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को शुरू किया है। एक्चुअली में मैं आपको बताऊं, ये योजना है ना, इसका नाम बदला गया है। पहले इस योजना का नाम झारखंड बहन बेटी स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना रखा गया था और ये योजना के बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका हूं।
जब इसकी घोषणा हुई थी, कहा गया था हम ये शुरू करेंगे, तब मैंने आपको बताया था। और अब ये इसको फाइनली शुरू कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने इस बार इसका नाम बदल दिया कि यार नहीं, ये वाला नाम नहीं रख रहे, हम ये वाला नाम रख रहे हैं। तो नया नाम क्या है? मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना। और पुराना नाम क्या था जब इन्होंने स्टार्टिंग में रखा था? झारखंड बहन बेटी स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना। ये नाम आपको सुना सुना लग रहा होगा। क्या था इस योजना में? तो राज्य की महिलाओं को आर्थिक रूप से मजबूत बनाकर उन्हें सशक्त बनाया जाना इसका मुख्य उद्देश्य है। और कैसे बनाएंगे? उन्हें पैसा देकर के। महिलाओं को हर महीने हजार रुपए मिलेंगे। इसमें कंडीशन क्या है? महिला की उम्र 21 से लेकर 50 वर्ष होनी चाहिए, उनकी वार्षिक आय 8 लाख रुपए से कम होनी चाहिए। और इस तरह से आप देखोगे राज्य सरकार को हर महीने 4000 करोड़ रुपए का खर्च आने वाला है। अब याद आया होगा, ये योजना मैंने आपको पढ़ाई थी जब मैंने आपको बोला था कि हर महीने ये चार हजार चार हजार करोड़ रुपए देंगे। तो इससे अच्छा कुछ महिलाओं के लिए इंडस्ट्री वगैरह खोल दें, कुछ रोजगार वगैरह उपलब्ध करवा दें, ताकि वो हर महीने पूरी जिंदगी भर इनकम कमा सकें। क्योंकि सरकार कुछ दिन रहेगी, फिर चेंज हो जाएगी, फिर आगे वाली सरकार दे ना दे। तो ये लाइन मैंने आपको बोली थी ना, तब ये योजना मैंने आपको बताई थी, लेकिन अभी इसका नाम बदल दिया तो ध्यान में रखना। अच्छा, इसी तरह से मैं आपको आज कुछ ऐसी योजनाएं बताता हूं जिसमें जो राज्य सरकारें हैं वो महिलाओं को वित्तीय सहायता दे रही है। हर महीने कोई पंद्रह सौ रुपये दे रही है, कोई साढ़े बारह सौ, कोई हजार रुपये। इस तरह की योजनाएं मैं आपको करवाता हूँ। अच्छा, पहले झारखंड की स्टैटिक बात करें तो झारखंड की कैपिटल याद रखना रांची है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है, लेकिन नए गवर्नर अभी बन गए। नौ जो नौ राज्यों में भी नए गवर्नर बने उसमें ये झारखंड भी है। कौन बने? संतोष गंगवार। अब चलो योजनाएं मैं आपको बताता हूँ कौन कौन सी हैं वो योजनाएं इस तरह की। देखो, एक हमने पढ़ी थी महतारी वंदना योजना, इसको छत्तीसगढ़ ने शुरू किया था, महतारी वंदन योजना। लक्ष्मी भंडार योजना को पश्चिम बंगाल ने, मुख्यमंत्री माझी लाडकी बहिन योजना को महाराष्ट्र ने, और लाडली बहना योजना मध्य प्रदेश ने, महिला सम्मान योजना दिल्ली ने, इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना हिमाचल प्रदेश ने, और ये झारखंड वाली मुख्यमंत्री बहन बेटी स्वावलंबन योजना, ये मैं आपको बता चुका हूँ, इसलिए इस लिस्ट में मैंने ऑलरेडी इसको ऐड करा हुआ है, लेकिन अभी हमने देखा इसका नाम बदल दिया, तो नाम बदले हुए याद रखना, मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना इसका नाम है। ये सारी वो योजनाएं हैं जो सरकारों ने, राज्य सरकारों ने चलाई है, इसमें ये महिलाओं को कुछ ना कुछ ना कुछ राशि हर महीने देते हैं, तो ध्यान रखना कौन सी योजना किस राज्य ने शुरू की। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि भारत में पहली नाइट स्ट्रीट रेसिंग ये कहां पे आयोजित होगी, तो आंसर होगा चेन्नई में। अच्छा, ये प्रश्न पिछले साल भी मैंने आपको पढ़ाया था कि भारत की पहली नाइट स्ट्रीट रेसिंग ये होगी तमिलनाडु के चेन्नई में, पर वहां पे मिचौंग चक्रवात आ गया था तो इसे रद्द करना पड़ा था, और अब इस साल इसका आयोजन होगा। ये देश की पहली नाइट स्ट्रीट रेसिंग है जो कि चेन्नई तमिलनाडु में होगी, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, इसी तरह से कुछ और रेसिंग से संबंधित प्रश्न मैं आपको करवाता हूं। आपको याद है अभी एक भारतीय रेसर ने अपने करियर की पहली Hungary grand prix formula two race को जीत लिया था, और ये रेस जीतने वाले ये दूसरे भारतीय हैं, इनका नाम कुश मैनी है।
मोटो जीपी इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर अभी बनाए गए थे शिखर धवन। और मोटो जीपी इंडिया 2025 25 में जो होगा वो कहाँ पे होगा? उत्तर प्रदेश नोएडा में जो बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है वहां पे। और पहला जो ई फॉर्मूला रेस हुआ था 2023 में वो हैदराबाद में हुआ था, आपको याद होगा। और अभी 2024 में जो दूसरा संस्करण इसका होगा वो भी हैदराबाद में होगा। और ये मैंने आपको बता ही दिया, भारत और दक्षिण एशिया का ये पहला नाइट स्ट्रीट सर्किट है जो कि चेन्नई में बनाया गया है। ये रेसिंग यहीं पे होगी, मतलब रात्रि में भी यहाँ पर रेस हो सकेगी, इस तरह का ये सर्किट है। सर्किट मतलब जहाँ पे जिस रास्तों पे रेस होती है ना, उस रास्तों को, उस लूप को सर्किट कहा जाता है। तो ध्यान रखना ये। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत सरकार ने गुजरात में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर होगा वियतनाम। तो अभी भारत और वियतनाम के बीच में समझौता हुआ है, कहां पर? हैदराबाद हाउस दिल्ली में। और हमारे जो प्रधानमंत्री हैं और वियतनाम के जो प्रधानमंत्री हैं उनके बीच ये एग्रीमेंट हुआ है। और किसके लिए ये समझौता हुआ? तो राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर के निर्माण के लिए, कहां पे? गुजरात के लोथल में। अच्छा, वियतनाम की अगर हम बात करते हैं, वियतनाम ये रहा मैप में वियतनाम, कैपिटल हनोई होती है, करेंसी है वियतनामीज डोंग। और अभी वियतनाम के नए प्रेसिडेंट बने थे, उनका नाम टू लैम है। और वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर कौन है? और प्राइम मिनिस्टर है फाम मिन चिन। ये अभी भारत आए हुए थे और भारत वियतनाम की सहायता से गुजरात में राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर विकसित करेगा। मैंने आपको बता दिया कहां पे, गुजरात के लोथल में। अच्छा, लोथल से याद आएगा, ये हड़प्पा सभ्यता का एक डॉकयार्ड कह दूं या एक बंदरगाह था, याद रखना। और ये जो लोथल शहर था किस नदी के किनारे स्थित था? भोगवा नदी के किनारे। और अगर आपसे पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? दयाराम साहनी ने 1921 में। और हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा अभी संग्रहालय कहां पे तैयार किया जा रहा है? राखीगढ़ी, हरियाणा में। ये पॉइंट भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में जी ट्वेंटी संगठन ने किस देश के अरबपति कर प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया है? तो आंसर होगा ब्राजील। आपको पता है 2024 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता, जी ट्वेंटी की मेजबानी कौन कर रहा है? ब्राजील कर रहा है। तो अभी ब्राजील ने एक प्रस्ताव रखा कि जिन लोगों की संपत्ति एक बिलियन डॉलर से ज्यादा है उन पर अरबपति टैक्स लगाया जाए, मतलब उन पर दो प्रतिशत का टैक्स लगाया जाएगा, जिसे अरबपति टैक्स बोला जाएगा, और जिससे हमारे पास 250 बिलियन डॉलर पैसा इकट्ठा हो जाएगा। अगर हम ऐसा करते हैं तो फिर उस इकट्ठे हुए पैसे को हम लोगों की भलाई के लिए इस्तेमाल कर पाएंगे। और अभी ब्राजील के इस प्रस्ताव को जी ट्वेंटी संगठन ने स्वीकार कर लिया है। आपको बताएं, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता पिछले साल 2023 में भारत ने की थी। भारत में भी कहाँ पे हुआ था ये? नई दिल्ली के भारत मंडपम में। और थीम थी वसुदेव कुटुंबकम, या कह दूं one earth one family one future. और उसी वक्त इसमें एक नया सदस्य शामिल हुआ था, अफ्रीकन यूनियन। इसका 21वां सदस्य देश बन गया, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा एडिस अबाबा इथोपिया में। और इस साल जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ये ब्राजील कर रहा है और ब्रिक्स की अध्यक्षता रशिया कर रहा है। वैसे ब्रिक्स को अगर नियम के अनुसार देखेंगे तो ब्राजील को ही होस्ट करना था, लेकिन ब्राजील ने कहा कि एक साथ में दो दो को होस्ट नहीं कर पाऊंगा, इसीलिए रशिया ब्रिक्स को होस्ट कर रहा है। ब्राजील की बात करते हैं तो ये रहा मैप में ब्राजील। कैपिटल ब्राजीलिया होती है, करेंसी है ब्राजीलियन रियल और प्रेसिडेंट है लूला द सिल्वा। और ब्राजील में कॉफी के बागानों को क्या कहा जाता है? फेजेंडा कहा जाता है। 1992 में पृथ्वी सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? रियो डी जेनेरियो ब्राजील में। यहाँ पे घास के मैदानों को कंपोज कहा जाता है। और सेंटोस बंदरगाह ये ब्राजील में मिलेगा, दुनिया का सबसे बड़ा कॉफी शिपिंग पोर्ट है ये। और याद रखना 2027 में जो वुमेन्स वर्ल्ड कप होंगे, मतलब फुटबॉल का जो वर्ल्ड कप होगा महिलाओं का, वो ब्राजील में होगा। तो इतने पॉइंट्स आप ब्राजील से याद रखें। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में आयोजित रूसी नौसेना दिवस परेड समारोह में अभी किस भारतीय नौसेना जहाज ने हिस्सा लिया? तो आंसर होगा आईएनएस तबर। तो अभी भारतीय नौसेना जहाज आईएनएस तबर ने अभी 328वें रूसी नौसेना दिवस परेड समारोह में हिस्सा लिया। कहाँ पे हुआ ये परेड? सेंट पीटर्सबर्ग में जो नेवा नदी है वहां पर इस परेड का आयोजन किया गया। और इसके बाद आईएनएस तबर ने रूसी नौसेना का एक जहाज है जिसका नाम है सोब्रा जिटेलनी, सोब्रा जिटेलनी, उसके साथ समुद्री साझेदारी अभ्यास यानी कि मैरीटाइम पार्टनरशिप एक्सरसाइज का आयोजन किया। आईएनएस तबर के बारे में बात करें तो ये तलवार श्रेणी का स्टील्थ फ्रिगेट है, यानी कि एक छोटा जहाज है जिसका निर्माण रशिया में ही हुआ था। 2004 में भारतीय नौसेना में ये शामिल हुआ था। तो आईएनएस तबर याद रखना। और आईएनएस विक्रांत से याद आता है, भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत है ये, एयरक्राफ्ट कैरियर है। अच्छा, यहाँ पे रशिया से संबंधित कुछ प्रश्न मैं आपको बताता हूँ। एक तो रशिया की कैपिटल आप जानते हो मॉस्को होती है, करेंसी रूबल है, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन और प्रधानमंत्री फिर से बन गए मिखाइल मिशुस्टिन। यहाँ की संसद को ड्यूमा कहते हैं, एक तो ये याद रखना। और आपको पता है 2024 में ब्रिक्स समिट को होस्ट कर रहा है रशिया। अभी रशिया के साइबर बैंक ने किस नाम से एआई चैटबॉट लॉन्च किया था? तो गीगा चैट नाम से। रशिया और भारत ने मिलकर के ब्रह्मोस को डिजाइन किया, ब्रह्मोस को बनाया, जो कि एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। और हमने सबसे पहले इसे किस देश को बेचा है? फिलीपींस। इसके अलावा रशिया ने एक बुलावा नाम से इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल को भी लॉन्च किया था। और भारत और रशिया ने मिलकर के A K two zero three assault rifle बनाई है। कहाँ पे? कोरबा, उत्तर प्रदेश में, जिसे भारत और रशिया मिलकर के बना रहे हैं, इनका ज्वाइंट वेंचर है। और रशिया से ही हमने S four hundred air defence missile system को भी खरीदा है, और उसका नाम हमने सुदर्शन रखा है। तो ये पॉइंट्स ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत सरकार ने गुजरात के जामनगर में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र के लिए डब्ल्यू एच ओ को कितनी धनराशि दान की है? तो याद रखना पिचासी मिलियन डॉलर, 85 मिलियन डॉलर। तो अभी भारत सरकार ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को 85 मिलियन डॉलर की राशि दी है। क्यों दी है? आपको याद होगा हम लोगों ने पढ़ा था, भारत वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की मदद से ग्लोबल ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर स्थापित करेगा। कहां पे? गुजरात के जामनगर में। और ये दुनिया में इस तरह का पहला है। तो इसके लिए जितना भी पैसा लगेगा इस सेंटर को डेवलप करने के लिए वो सारा पैसा भारत देगा, और जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा या उसकी देखरेख मैं कह दूं, ये डब्ल्यू एच ओ करेगा। और वैसे इसमें कितना इन्वेस्टमेंट करेगा टोटल भारत? 250 मिलियन डॉलर का, और उसमें से अभी पिचासी मिलियन डॉलर भारत ने दे दिया है यहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए। ठीक है, याद रखना कितना पैसा दिया अभी भी, टोटल कितना देना है ये मैंने आपको बता दिया। और ये जो ग्लोबल ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर है ये भारत में कहाँ पे बनेगा? गुजरात के जामनगर में, ये याद रखना। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, स्थापना होती है 7 अप्रैल 1948 में, इसीलिए तो 7 अप्रैल को आप वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हो। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड हो गया और हेड है तेद्रोस अधानोम। अच्छा, आयुष मंत्रालय की स्थापना कब हुई थी ये भी याद रखना, 9 नवंबर 2014 में। और अभी वर्तमान में आयुष मंत्री कौन है? तो इस बार इसका राज्य प्रभार दिया गया है, यानी कि इसके मंत्री हैं प्रताप राव जाधव, जो कि राज्य मंत्री हैं, स्टेट मिनिस्टर। ये जब Cabinet Ministers का मैंने आपको वीडियो बना करके दिया था, वो जो ट्रिकी वाला वीडियो बना करके दिया था उसमें नहीं, उससे पहले भी एक वीडियो मैंने आपको बना करके दिया था, थोड़ा सा डिटेल में बताया था, तब मैंने आपको बताया था कि किस किस तरह से मंत्रालय दिए गए, कैबिनेट मंत्रालय क्या है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स क्या है, ये सब मैंने आपको वहां पे बताया था। तो ये ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में सड़कों से आवारा कुत्तों को हटाने के लिए अभी किसने नरसंहार कानून पेश किया? तो आंसर होगा तुर्की। तो अभी तुर्की की संसद ने देश के 4 मिलियन आवारा कुत्तों में से कुछ को मारने के प्रस्ताव को अभी मंजूरी दे दी है। इसमें कहा गया कि जो कुत्ते बीमार हैं या आक्रामक हैं उन्हें मार दिया जाना चाहिए। तो इससे यहाँ पे सैकड़ों कुत्तों को मौत के घाट उतारा जाएगा, मार दिया जाएगा, और अन्य बेघर कुत्तों को सामूहिक रूप से पकड़ करके पशु आश्रयों में रखा जाएगा। तो इस फैसले का भी पशु कल्याण समूहों ने, जो एनिमल वेलफेयर जो संगठन होते हैं, उन्होंने इसका काफ़ी विरोध किया है और उन्होंने इस विधेयक को नरसंहार कानून का नाम दिया है। और कुत्तों से याद आएगा, कुछ समय पहले हमने पढ़ा था कि साउथ कोरिया ने कुत्तों के मांस के व्यापार पर प्रतिबंध लगा दिया था। पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं। वो एक भारत, वो एक हमारा डायलॉग नहीं है क्या, कुत्ते मैं तेरा खून पी जाऊंगा। तो इन विदेशी लोगों ने इसको ज्यादा ही सीरियस ले लिया। अरे भाई हमने डायलॉग मारा था, असली में नहीं बोला था, ये लोग तो खाते पीते हैं। देखो तुर्की की बात करते हैं तो ये रहा मैप में तुर्की। अब तुर्की नहीं है, इसका नाम क्या हो गया, तुर्की हो गया। कैपिटल अंकारा है, करेंसी है लीरा, और यहाँ के प्रेसिडेंट है रेसेप तैयब एर्दोगान। ये जो तुर्की है ये दो महाद्वीपों में आता है, एशिया में भी आता है और यूरोप में भी आता है, इसीलिए आप इसको यूरोप का मरीज भी कहते हो। यूरोप का मरीज कहने का कारण क्या है भाई, जितने भी यूरोपीय देश है सारे विकसित है, ये नहीं है, इसीलिए इसको यूरोप का मरीज कहते हैं। इसी तरह से एशिया और यूरोप में एक और देश आता है, कौन सा, रशिया। और तुर्की में जब भूकंप आया था हमने मदद के लिए एक ऑपरेशन चलाया था, कौन सा, ऑपरेशन दोस्त। और तुर्की में एक झील मिलेगी आपको, वोन गोलू झील, सर्वाधिक लवणता वाली झील है ये। तो ये सारे पॉइंट्स भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर अगले प्रश्न में पूछ रहे हैं अभी हाल ही में वर्ल्ड कैंसर डे कब मनाया गया, तो आंसर होगा 1 अगस्त को। तो हर साल 1 अगस्त को वर्ल्ड लंग कैंसर डे के रूप में मनाया जाता है। और आप समझ पाओगे ये दिन फेफड़ों का जो कैंसर होता है उसके जोखिम और रोकथाम के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसे मनाया जाता है। थीम क्या है, close the care gap, everyone deserve access to cancer care. और अगर मैं पूछूं एक वर्ल्ड कैंसर डे होता है वो कब होता है, वो 4 फरवरी को होता है, और हम जो नेशनल कैंसर डे मनाते हैं वो 7 नवंबर को मनाते हैं। पृथ्वी के फेफड़े किसे कहते हैं, अमेजन वर्षा वनों को, क्योंकि हमें जितनी भी ऑक्सीजन मिलती है पृथ्वी पे उसका 20% हिस्सा यहीं से आता है, इसीलिए इनको पृथ्वी के फेफड़े भी कहा जाता है। और आपको याद दिलाऊं तो हमारी जो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने कैंसर के लिए भारत की पहली घरेलू जीन थेरेपी लॉन्च की थी। और उस थेरेपी को क्या कहते हैं, C A R T cell therapy. ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए मैं आपको करा रहा हूँ। इसे उन्होंने आईआईटी बॉम्बे लॉन्च किया था, आईआईटी बॉम्बे में लॉन्च किया था। और इसे डेवलप किसने किया है इस थेरेपी को, आईआईटी बॉम्बे ने टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल के साथ मिलकर के इसको डेवलप किया था। एक सर्वाइकल कैंसर भी काफ़ी न्यूज़ में है, इस पर भी प्रश्न बनेगा कि अभी इसकी पहली स्वदेशी वैक्सीन हमने खोद ली है, उसका नाम है सर्वावैक। इसको तैयार किया है serum institute of India Pune ने। और जो अंतरिम बजट आया था ना फरवरी में, तब इसमें बताया गया था कि 9 से 14 साल की बालिकाओं को फ्री में इसका टीकाकरण करा जाएगा, वैक्सीन दी जाएगी। अच्छा, वैसे 1 अगस्त को मुस्लिम वुमेन राइट्स डे, मुस्लिम महिला अधिकार दिवस भी याद रखना मनाते हैं, क्योंकि 1 अगस्त 2019 को ही 3 तलाक कानून को अपराध घोषित कर दिया गया था। तो वैसे 1 अगस्त को 4 दिवस होते हैं। एक तो अभी हमने देखा वर्ल्ड लंग कैंसर डे, एक ये मुस्लिम महिला अधिकार दिवस, और एक पर्वतारोहण दिवस भी हमने देखा था, और एक वर्ल्ड वाइड वेब डे भी हमने देखा था। तो एक अगस्त को ये चार दिवस हम मना रहे हैं। तो गाइज ये थी आज की हमारी Current Affairs की क्लास। कमेंट करके जरूर बताइएगा सेशन आपको कैसा लगा। एक बार फिर से याद दिला रहा हूँ, वीडियो को अभी भी आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक जरूर कर देना। एक बार बस आपको मोबाइल को टच ही करना है, ज़्यादा आपका टाइम नहीं लगेगा या मेहनत नहीं लगेगी, इतना आप कर सकते हो तो ज़रूर कीजिए। बाकी चलो अभी कल के Current Affairs का मैं आपको क्विक रिवीजन करा दूं। इनकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिलेगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होता है वीडियो के। चलो फिर तो यहाँ पे हम तीन अगस्त के इंपॉर्टेंट Current Affairs का क्विक रिवीजन कर रहे हैं। देखो पहला प्रश्न पूछा था अभी चौथा राष्ट्रीय हिंदी विज्ञान सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ पे हुआ? भोपाल में। फिर पूछा राज्यपालों का बावनवां सम्मेलन कहाँ पे हुआ? नई दिल्ली में। फिर पूछा कॉल ऑफ द गिर नाम की बुक को किसने लिखा? परिमल नाथवानी। फिर पूछा सुप्रीम कोर्ट ने एससी एसटी समुदाय के आरक्षण में उपवर्गीकरण करने की अनुमति देने के लिए अपने किस फैसले को रद्द किया? ईवी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य 2024 केस को। फिर पूछा अभी हाल ही में जारी ग्लोबल एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक क्या है? भारत आठवें स्थान पर है। फिर पूछा वैम्पायर स्टार एम सिक्सटी सेवन की खोज करने वाली एस्ट्रोसेट वेधशाला का संबंध किससे है? इसरो। फिर पूछा भी विश्व शिल्प शहर का प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला चौथा भारतीय शहर कौन सा है? कश्मीर। फिर पूछा एंडी मरे ने संन्यास ले लिया, वे क्या हैं? उनका संबंध है टेनिस से, ब्रिटिश टेनिस प्लेयर है। फिर पूछा India at the rate hundred नाम की बुक को लिखा है प्रोफेसर के वी सुब्रमण्यन। और आखिरी प्रश्न पूछा यूनाइटेड नेशन इकोसॉक ने किस राज्य की कलिंगा औद्योगिक प्रौद्योगिकी संस्थान को अपना विशेष परामर्शदात्री निकाय घोषित किया? तो यह है उड़ीसा। चलो अभी कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन भी एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में पूछा था किस राज्य के मोइदम ये अभी भारत का फोर्टी थर्ड नंबर का यूनेस्को विरासत स्थल बन गया, तो आप सभी जानते हो ये असम का है। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।